नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में तो अभी चुए हार्वैस्टिंग बंद हो चुकी है क्यों कि तीन गड़ेया हो जो एक काटने के बाद एक गड़ेया की गड़ेया यह और तीन यह काट दी थी क्यों कि मशीनों को तो दूसरी जगह जाना था चलने के लिए तो जितना भी हो सकता था कल कड़वा लिया था और फिर मुझे कल बरेली जाना था तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया वाकी अभी जो है कुछ दान नीचे रह गई है कटने के लिए क्योंकि उन में पानी भरा था और मसीन ज देल के आपको दिखाता हूं तो अभी जो है आप देख सकते हैं इतना फील्ड कटा है और एक बोर अपना यहां पर है जिसमें साड़े साथ हैच्पी की मोटर यहां पर डली हुई है यह देखिए डारेक्ट जो है लाइन लगी हुई है और यह कुछ स्टार्टर यहां पर है और यह मोटर डली हुई है तो इसकी वाइरिंग जो है अंडर ग्राउंड है ताकि यह ट्रैक्टर वगएरा निकलते हैं तो उसमें दिक्कत ना हूँ वाकी अगर देखें आप जो कल मशीन ने कटाई की क्योंकि उस दिन जो है उसकी चन्नी में से दाने ज्यादा आ रहे थे अगर अभी मैं आपको एक लेविल जगह पर जाके दिखाऊंग कि कितने दाने दियें क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर कितना अब टेक्टर वह जो फार्वेस्टर है उसके टायर बैठे थे वाकी अभी यह जो भूसा यहां पर इसमें देखते हैं आप नुकसान तो फिर भी हुआ है क्योंकि जो है यहां पर आप देखें तो इसमें कुछ दाने तो ऐसे हैं जिनमें कोई भी दाना नहीं है मतलब सिर अब बुकली बुकली रह गई है और वाकी यहां पर जो कुछ है तो यह तो भरे हुए दाने हैं तो कुछ फसल का नुकसान तो हर्वेस्टर में होता है लेकिन जितना नुकसान होता है उतना तो वह हाथ की कटाई से लेवर ले जाती है तो वाकी अगर अभी यह देखिए पानी भरा हुआ है और अभी आगे की जो हैं गड़िया उनमें तो और ज्यादा पानी भरा हुआ है तो इसलिए इनकी कटाई नहीं करवा है और जो मशीन है उसे दोनों मशीनों को दूसरी जगह जाना था चलने के लिए तो उन्हें कल ही महा पर भीज दिया अभी मैं आप जाके दिखांगा मुसंबी की खेत में टमाटर लगाने की तयारी भी हो रही है तो वह कितनी है अभी उसमें क्योंकि पवदी नहीं लगी है यह दान है यहां पर देखिये पूरी जमीन गीली है यहां पर तो मैं अभी आपको चल के दिखाता हूँ आप कुछ यह जो है अपनी चार गड़ी है रह गहीं थी एक दो तीन और चार कड़ने के लिए रह गई थी वहां कि उस तरफ तो अपनी जो है मुसम्मी का एक बगीजा बना हुआ है तो उसमें दान वैसे ही नहीं लगाते तो यह चार जो जगह यह चार गड़ियां रह गई थी तो इन्हें काटने के लिए अब जहां तक इन्हें हा कटवा रहे हैं और यह देखिए अभी आपको दखाओं पानी वरा हुआ है यहां पर तो यह देखिए यहां पर आखरी एंड हो गया इनका और यह इस तरफ जो है अपना मुसम्मी का एक बगीजा है जिसमें कुछ भी नहीं लगाते हैं मतलब यह सिर्फ बगीजा इसलिए पड़ा रहता है क्योंकि अगर इसमें धान लगाएंगे तो पानी भरना पड़ेगा और अगर ज्यादा पानी भरेंगे तो यह जो है सूख जाएंगे तो इसलिए यह देखिए आप अभी विल्कुल खाली पड़ा हुआ है बरसात भर से तो इसमें अभी जो है टमाटर ल लगाने की तैयारी करेंगे उसकी वीडियो भी आपको मिल जाएगी डाल देंगे जब इसमें जो पार बनाएंगे ताकि टमाटरों को लगा सकें और कई जगह ऐसी है यहां पर जो मतलब इसमें सिर्फ अगर चाहें तो अभी चने लगा सकते हैं गेहू नहीं लगा सकते क् करेंगे तो फिर इसमें मशीं नहीं चल पाएगी लग वाड़ी दिककत होगी यह जो भीकश की कटाई नहीं हक'll पाएक यहांपड जैसे अगर यह दो पैड है अगर एसमें कटाई करेंगे तो फिर यह कटाई नहीं हुपाई तो इसलिए सिर्फ चन लगा सकते हाथ से कड़ने वाली फसल कुछ भी लग जायेगी यहां पर लेकिन इसलिए अभी तो सिर्फ टमाटर लगता है हर सीजन दो साल से यहां पर टमाटर ही लग रहा है और टमाटर लगाएंगे यहां पर तो अभी यह चार और कड़ जाए फिर उसके बाद यहाँ पे जब ट्रेक्टर लेके आएंगे और फिर करेंगे चालू तो चलिए अगर मुसंबी के पेड़ों की बात करें तो इनको लगभग चार से पांच साल हो चुके हैं याद में भी जादा हो गए होंगे मैं ऐसा ध्यान तो नहीं है तो अभी मैं दिखाओं इसमें आपको तो एक फल यहाँ पे है मुसंबी का लेकिन अभी इसमें रस नहीं बनाई यह पके नहीं है अभी प्लकुल मतलब छोटे छोटे नीहा जो बोलते हैं वो हैं तो जब यह पक जाएंगे तो हो सकता है खाने को मिलें दिखाते रहेंगे आपको इनकी वीडियो भी बाकि यही सब था इस वीडियो में अगर वीडि लाइक करें धन्यवाद